नमस्ते। तो आज हम एक क्विक रीडिंग करने वाले हैं, ठीक है। आपको नंबर्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर पाँच, one two three four five. आपको इसमें से एक नंबर सिलेक्ट करना है और किसी का नाम सोचकर सिलेक्ट करना है, और फिर हम देखेंगे कि वो इंसान आपको लेकर क्या सोच रहा है, इस वक्त उसके दिल में आपके लिए क्या चल रहा है, ठीक है। Pile one, pile two, pile three, pile four, pile five, ठीक है। तो नंबर से आपको देखना है। I hope आपने पाइल सिलेक्ट कर लिया होगा। हम स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन। जिन्होंने पाइल नंबर वन सिलेक्ट किया है उनके दिल में आपके लिए क्या चल रहा है, उनकी नज़र में आप कैसे इंसान हो, देखते हैं। सबसे पहला गाइज, ये पर्सन आपको ऐसा सोचता है कि आप फाइनेंशियली आगे जाकर बहुत ग्रो कर सकते हो, ठीक है। आपके लाइफ में फाइनेंशियली कोई प्रॉब्लम नहीं रहेंगे ऐसा उनको लगता है, या ऐसे भी हो सकता है कि आप रिच हो और वो इंसान इतना रिच नहीं है। ये भी एक प्रॉब्लम हो सकती है कि इंसान थोड़ा डरता है आपको कमिटमेंट देने से, आपको ऑफर करने से। आ, कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से इंसान रुका हुआ है। इसको लगता है कि आपका जो परिवार है रिच है, अब हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, ठीक है। तो ये इस वजह से आपको कमिटमेंट देने से डरता है, ठीक है। और इसको ऐसा लगता है कि आप इतने ब्यूटीफुल हो, गजब के हो आप। आप में कोई मैंगो कलर के ड्रेस में, कोई येलो कलर के ड्रेस में कोई फ़ोटो उनके पास हो सकती है। आप में से कुछ लोग हो सकता है आप, आपको म्यूज़िक बहुत पसंद है और उनको आपकी ये जो पसंद नापसंद है सब कुछ पता है और वो बहुत ब्यूटीफुल मानते हैं। उनकी नज़र में आपके नए नक्श बहुत ही खूबसूरत हैं। वो सोचते हैं कि जब आप इतने ज़्यादा ब्यूटीफुल हो तो मतलब वो अपने आप को लकी भी मानते हैं इस बात में। आप इतने ब्यूटीफुल, इतने खूबसूरत होने के बाद भी आप उनको मिले हो। आपके लेग्स, आपकी हैंड, आपकी ब्यूटी, आपकी बॉडी, आपके बाल, आपके नए नक्श इतने ज़्यादा इस इंसान को मतलब मिसमराइज करते हैं, बहुत ज़्यादा वो आपकी ब्यूटी को एडमायर करते हैं और उनको ऐसा लगता है कि आप गज़ब हो, गज़ब, ठीक है, ये सोचते हैं वो। राशि टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। और क्या है, और उनको लगता है कि आप में एक हिम्मत भी है। देखो गाइस, आपका जो पर्सन है उसके अंदर शायद हिम्मत की कमी है, वो शायद आपके लिए लड़ ना पाए, लेकिन उसको लगता है कि आप में वो गट्स हैं, वो आगे बढ़ने की चाहत है आप में, आप में अपने लाइफ में कुछ कर दिखाने की जो जज्बा होता है वो जज्बा आपके अंदर है, ऐसे आपके पर्सन के दिल में चलता है आपके लिए। और उनको ऐसा लगता है कि वो खुद हिम्मत नहीं कर पाएंगे अगर आपका परिवार इनकार कर देगा या उनका खुद का परिवार इनकार कर देगा इस रिश्ते के लिए, तो उनको डर लगता है कि मैं हिम्मत से लड़ नहीं पाऊंगा मैं उसके लिए। और ये भी एक वजह है कि वो आपको कमिटमेंट नहीं दे पा रहे हैं। राशि लियो हो सकती है उनकी।
और क्या है? इतने सारे नहीं चाहिए हमें, एक ही कार्ड निकालेंगे। और क्या है उनके दिल में आपके लिए? The hermit. उनको ऐसा लगता है कि अगर आप कोई गलती करते हो तो आप उस गलती को मानते भी हो, ठीक है। अ, उस इंसान को ऐसा लगता है कि आप थोड़े घमंडी हो, आपको अपनी खूबसूरती का घमंड है, आपको अपने पैसों का घमंड है, ऐसा आपके पर्सन के दिल में है, ठीक है। The emperor की एनर्जी, उनको ऐसा लगता है कि आप झुकते नहीं हो, आप उनकी कोई बात मानते नहीं हो, आप अपनी ही बातें चलाते हो, उस इंसान की तो कोई बात मानते नहीं हो आप। और हर्मिट, लेकिन उस बात को, लेकिन इस बात के ऊपर वो इंसान, अ, मानते हैं कि अगर आपकी कोई गलती होती है और अगर आपकी नज़र में वो गलती आती है कि ठीक है आपसे वो गलती हो गई, तो आप उस गलती को मानते भी हो, आप सॉरी भी बोलते हो, ये बात आप में है, लेकिन झुकना ज़्यादा आपको पसंद नहीं है। और उनको यही लगता है कि घमंड तो है इसको, इसकी खूबसूरती के ऊपर घमंड है, अपने पैसों के ऊपर घमंड है। अगर आप खुद कमाते हो तो उनको लगता है कि अरे यार ये खुद इंडिपेंडेंट है तो इतना क्या घमंड करती है। ऐसा कुछ आपके पर्सन के दिल में आपके लिए है गाइज। और वर्गो राशि भी हो सकती है उनकी, एरीज राशि हो सकती है, आपकी भी हो सकती है ये राशि। तो ये बातें हैं उनके दिल में आपके लिए। तो ये सब कुछ आपके पर्सन के दिल में अभी इस वक्त आपके लिए चल रहा है, ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। PILE NUMBER 2, जिन्होंने भी नंबर 2 चुना है, देखते हैं उनके दिल में आपके लिए क्या चल रहा है अभी इस वक्त, ठीक है। कोशिश करते हैं जानने की। जिन्होंने भी चुना है PILE NUMBER 2, देखते हैं क्या चल रहा है। सबसे पहले उस इंसान को ऐसा लगता है कि उसने आपके साथ कोई झूठ बोला है, कोई फरेब किया है, और वो सच्चाई के साथ इस रिश्ते की नई शुरुआत करना चाहता है। हर किसी के लिए बात अलग-अलग होगी। इस इंसान ने कुछ तो आपसे झूठ बोला है। मे बी इस इंसान को बहुत फ्रीडम पसंद है, ठीक है, इसको फ्रीडम चाहिए और मे बी वो आप नहीं दे पा रहे थे, आप इस इंसान को रोक टोक कर रहे थे, तो डर की वजह से, आपके डर की वजह से, या चाहे जो कुछ भी इसको फ्रीडम चाहिए था उसकी वजह से इसने आपके साथ बहुत झूठ बोला है, ठीक है। और अब ये इंसान चाहता है सच सच बोले। बहुत जल्द आपके सामने कोई सच आ सकता है, ये इंसान खुद होकर आपसे बात कर सकता है, ठीक है। ये सब सोर्स की एनर्जी क्या बता रही है कि इंसान जब भी अब आएगा तो सच्चाई के साथ, अगर आप नो कांटेक्ट में हो तो सच्चाई के साथ इस रिश्ते की एक नई शुरुआत होने वाली है। यही उनके दिल में चल रहा है कि मुझे जल्द से जल्द उसकी तरफ जाना है और सच बोलकर इस रिश्ते की एक नई शुरुआत करनी है। राशि है लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई।
आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि उन्होंने आज तक आपके ऊपर बहुत गुस्सा किया है। ये इंसान बहुत ज़्यादा ईगोस्टिक है गाइस, बहुत ईगोस्टिक, हमेशा गुस्सा करता है, बात बात पर चिल्लाता है। इसका स्वभाव ही है बहुत ही ज़्यादा गर्म मिजाज है इस इंसान का। आप कुछ छोटी सी भी बात बोल दो तो इसको अगर वो बात नहीं रुचि, नहीं अच्छा लगा उसको वो बात, तो बहुत गुस्सा करता है इंसान। अगर आपको शो भी ना करे तो मन ही मन इसको बहुत गुस्सा आता है कि यार ये क्यों ऐसा कर रही है। तो इसको अब क्या हो रहा है कि उसको समझ में आ चुका है कि मैंने उसको बहुत ज़्यादा डांटा है, मैंने उसको मैंने उसको पावर में रखने की कोशिश की। देखो गाइज, इस इंसान को खुद तो फ्रीडम चाहिए, लेकिन आपको मे भी इसने फ्रीडम नहीं दिया होगा, हमेशा ही आपको अपने पावर में रखने की कोशिश की होगी। और अगर कुछ लोगों के लिए वाइस वर्सा भी हो सकता है कि अगर आप ऐसा कुछ कर रहे थे कि आप इस इंसान को पावर में रखने की कोशिश अगर करते हो तो इंसान बिल्कुल नहीं चाहता है कि आप उसके ऊपर वो पावर चलाएं, आप उसको पावर में रखें, आप कंट्रोल करें उस इंसान को, क्योंकि इंसान कंट्रोल करने वालों में से है ही नहीं। ये इस इंसान को आप कंट्रोल नहीं कर सकते हो। तो ऐसा कुछ कंट्रोल करने की अगर आपने कोशिश की है तो ये बात इस इंसान को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ठीक है। और देखते हैं, एक कार्ड निकालेंगे, क्या चल रहा है इसके दिल में। टू ऑफ सोर्स, इसकी बड़ी द्विधा परिस्थिति होती है और ये इंसान बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करता है और इसको डर लगता है कि सब कुछ ठीक होगा कि नहीं होगा, सब कुछ ख़त्म। आपके पर्सन और आप बहुत ज़्यादा चांसेस है कि यहाँ पर जो भी लोग दिखा ये पाइल देख रहे हो, बहुत ही ज़्यादा दोनों के बीच में दूरियाँ आ चुकी है, आप दोनों का ब्रेकअप हो चुका है। तभी तो इस रिश्ते की एक नई शुरुआत आपका पर्सन करना तो चाहता है, न्यू बिगनिंग सच्चाई के साथ करना चाहता है, लेकिन उसको बहुत कन्फ्यूजन है उसके दिमाग में, उसकी आंखों पर पट्टी बंधी है, वो इंसान सही डिसीजन नहीं ले पा रहा है। और जो कुछ भी पास्ट में इस इंसान ने आपके साथ धोखा किया, गलत किया, आपके साथ दी टावर की एनर्जी है, सब कुछ खराब कर दिया इसने खुद की गलतियों की वजह से, अपने स्वभाव की वजह से, तो इसको अब कन्फ्यूजन हो रहा है कि क्या आप उस इंसान को एक्सेप्ट करोगे, नहीं करोगे, सब कुछ ठीक होगा कि ख़राब हो जाएगा, सब कुछ बिखर जाएगा। इस डर में आपका पर्सन जी रहा है। इसके दिल में आपके लिए अभी भी बहुत कुछ है, तभी ये इंसान इस रिश्ते की नई शुरुआत करना चाहता है, लेकिन इसको लगता है कि कुछ ठीक होगा नहीं। ये बात इसके दिल में अभी चल रही है। लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनाई हद से ज़्यादा यहाँ पर ओवर थिंकिंग है इस इंसान के दिमाग में आपको लेकर, बहुत ओवर थिंकिंग करता है। और इंसान जितना ज़्यादा सोचता है उतना ही ज़्यादा फंसता जा रहा है, उतना ही ज़्यादा उसको डिसीजन लेना मुश्किल हो रहा है। और बहुत ही ज़्यादा इसको लगता है कि उसने आपके साथ जो गलत किया अब आप उसको एक्सेप्ट नहीं करोगे, ये डर भी उसके मन में अभी है, ठीक है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जिन्होंने भी चुना है PILE नंबर थ्री, देखते हैं अभी इस वक्त उनके मन में आपको लेकर क्या चल रहा है, उनके दिल में क्या चल रहा है।
सबसे पहले द स्टार. बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इस इंसान ने आपको पास्ट में अगर कोई दुख दिया है, कुछ हर्ट किया है, तो वो इंसान आपको हील करना चाहते हैं, ठीक है। उस इंसान को ऐसा लगता है कि उसकी तरफ से कभी बैलेंस नहीं हुआ है इस रिश्ते में। वो इंसान आपको मॉडर्न कपड़ों में देखना चाहता है गाइस। उसकी इच्छा है, उसकी विश है, उसकी दिली ख्वाहिश है कि वो आपको मॉडर्न कपड़ों में देखे। अगर आप एक लड़की है तो वो आपको शॉर्ट्स में देखना चाहते हैं, बहुत ब्यूटीफुल आप ऑलरेडी हो और वो आपको और ज़्यादा ऐसे ऐसे अंदाज में देखना चाहते हैं, उसकी विश है। बहुत चांसेस है कि आपकी जो बाल है, हो सकता है आपने डाई किया हुआ, ज़रूर नहीं हर किसी के साथ रेजोनेट हो। और इस इंसान को अच्छा लगता है, उनको लगता है आपके ऊपर वो हर बात जचती है जैसे आप रहते हो, ठीक है। द स्टार की एनर्जी, वो आपको हील करना चाहते हैं। आपको अगर उसने कोई हर्ट किया है तो वो आपको उस दुख से निकालना चाहते हैं और उसकी नज़र में आप हद से ज़्यादा ब्यूटीफुल हो, जैसे कि एक स्टार हो आप, ठीक है। और हो सकता है कि इसके पास दो दो ऑप्शन है, इसका परिवार और एक आप। यहाँ पर भी कुछ द्विधा परिस्थिति भी है, ठीक है। और देखते हैं क्या चल रहा है। वापस वही एनर्जी कि इस इंसान को आप बहुत ब्यूटीफुल दिखाई देते हो, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल। और आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं कि आपको संगीत का, म्यूज़िक का शौक हो सकता है। आप में से कुछ लोग ऐसे हो सकते हो कि आप जिस तरह से दिखते हो, मतलब गजब ढाते हो आप इस इंसान के ऊपर। आपकी ब्यूटी इस इंसान को इस कदर मतलब अट्रैक्ट करती है। और इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि जैसे कि उनका परिवार दूसरा ऑप्शन हो सकता है, तो इनको डर भी लगता है आपको कमिटमेंट देने में। वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, लेकिन कुछ द्विधा परिस्थिति है, टेंशन है। और जब तक आपकी ब्यूटी की बात करें तो इंसान हद से ज़्यादा अट्रैक्शन फील करता है, आपके लिए स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फील करता है। आपकी कोई येलो कलर के ड्रेस में, पिंक कलर के ड्रेस में, वाइट कलर के ड्रेस में फ़ोटो हो सकती है जिसमें आप बहुत ही ब्यूटीफुल दिखाई दे रहे हो और ये इंसान बार बार उस फोटो को देख रहा है। आपका कोई फेवरेट सॉन्ग इस इंसान को याद आ रहा है या गुनगुना रहा है या सुन रहा है ये पर्सन। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी है। इसको ऐसा लगता है कि आप तो अपने दोस्तों के साथ बहुत खुश हो, आपको तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है उस इंसान से दूर जाकर, या अगर आप दोनों की बातचीत नहीं हो रही है आजकल तो इसको लगता है कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार उसको, वो तो कितनी खुश है अपने फ्रेंड्स के साथ, शॉपिंग कर रही है, घूम रही है, एंजॉय कर रही है, पार्टीज़ कर रही है, मतलब खुश है वो उसकी ज़िंदगी में। मे बी आप ऐसे कोई पुराने भी फ़ोटोज़ अगर आप डाल रहे हो फ्रेंड्स के साथ तो उनको लगता है कि आप अभी अपने फ्रेंड्स के साथ बहुत घूम रहे हो, एंजॉय कर रहे हो। तो आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है मुझसे दूर रहकर, उससे कोई इतना फ़र्क पड़ता ही नहीं है, वो तो खुश है अपने फ्रेंड्स के साथ, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। और थ्री ऑफ कप्स के अंदर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन के और आपके बीच में हाल ही में कुछ मनमुटाव हुए हैं पास्ट में, ठीक है।
दी मून की एनर्जी है और वो हर एक बात याद कर रहे हैं। उस इंसान ने आपको क्या बोला, आपने फिर क्या बोला, आपने क्या डांटा, आपने कैसे झगड़ा किया, आपने उस इंसान को कैसे नाराज़ किया, आपने उस इंसान को कैसे हर्ट किया, हर एक बात इस इंसान के दिल में अभी चल रही है कि उसने मुझे ये बोला था, उसने मुझे दुख दिया, उसने मुझे ऐसा बोला वैसा बोला। दी मून नाराज़गी है उसके दिल, अभी उनके दिल में आपके लिए नाराज़गी है, ठीक है। और दी मून की एनर्जी कुछ लोगों के लिए इनकी मदर, इनकी माता जी इस रिश्ते के लिए रेडी नहीं है। इस बात से इंसान बड़ा चिंतित है कि वो अपनी माँ को कैसे समझाए कि आप कितने ब्यूटीफुल हो और आपके साथ उनका कितना फ्यूचर ब्राइट हो सकता है। तो ये बात आपके पर्सन को अभी उनके दिल में चल रही है, ठीक है। और उनको ऐसा भी लगता है कि आप आगे चलकर बहुत इंडिपेंडेंट बनने वाले हो या ऑलरेडी आप हो और आप पैसा कमाओगे, आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट होगा, ये भी उनको लगता है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। अब देखते हैं जिन्होंने भी PILE नंबर फोर चुना है उनके दिल में क्या चल रहा है अभी इस वक्त, क्या सोच रहे हैं वो। Pile number four, the hermit. ये इंसान अपनी गलतियों के ऊपर बहुत गंभीरता से सोच रहा है। इस इंसान ने कुछ गलतियां कर दी है आपके प्रति, कुछ तो ऐसा गलत कर दिया है कि अब उसको अपनी गलतियों के ऊपर रिग्रेट हो रहा है, पछतावा हो रहा है। हर्मिट की एनर्जी इस इंसान को अपनी खुद की गलतियों पर सोचने के लिए मजबूर कर रही है। ये इंसान बहुत अकेला अकेला रह रहा है, अपने आप को टाइम दे रहा है और उस वक्त में आपको लेकर क्या कुछ किया जा सकता है और अपनी गलतियों को कैसे सुधारा जा सकता है, इसके बारे में आपके पर्सन सोच रहे हैं। वो आपको कोई फैसला देने के बारे में सोच रहे हैं। उनकी ऐसी कुछ गलतियां हुई हैं कि जिसको लेकर मे भी आपको कोई गलतफहमियां हुई है। ये इंसान बहुत जल्द आपको कोई फैसला देने के बारे में भी सोच रहे हैं। आपके पर्सन आपके साथ एक ब्राइट फ्यूचर चाहते हैं, वो आपके साथ शादी करना चाहते हैं, बच्चे पैदा करना चाहते हैं और आपके साथ भी खुशी खुशी वो ज़िंदगी बिताना चाहते हैं। इस इंसान को बहुत, ये इंसान फ्रीडम लवर हो सकता है, इसको फ्रीडम ना मिलने की वजह से आप दोनों के बीच में बहुत दूरियां आई है, ऐसा भी हो सकता है। इस इंसान को रोक टोक नहीं चाहिए, इसको जैसा जीना है बस जीने दो, एंजॉय करने दो, ऐसा इनका मानना है। द सन की एनर्जी, इसको लगता है कि इसका जो हैप्पीनेस है, जो खुशियाँ है, इसको फ्रीडम चाहिए, लेकिन ये जब आपसे दूर जाता है तो बहुत दुखी रहता है। मे बी आप जब दोनों साथ थे तो इसको फ्रीडम चाहिए था, इसको आपसे दूर जाना था, और आज जब ये आपसे दूर है तो देखो कि कैसे अकेले रह रहा है और बस आपके गम में जी रहा है, ठीक है। तो इसको लगता है कि आपके साथ उसका ब्राइट फ्यूचर है और उसकी सारी खुशियाँ, सारी हैप्पीनेस आपसे ही जुड़ी है और वो इस रिश्ते में एक ब्राइट फ्यूचर देख रहा है। और देखते हैं देखो वापस वो पर्सन आपको स्टेबिलिटी देने के बारे में सोच रहे हैं, आपको एक थर्ड ऑफर देने के बारे में सोच रहे हैं, क्योंकि उसको समझ में आ चुका है कि वो आप ही के साथ ज़िंदगी गुजार सकता है, वो आप ही के साथ शादी कर सकता है। वो इंसान इस रिश्ते में स्टेबिलिटी लेकर आने के लिए बहुत गहराई से सोच विचार कर रहा है, ऑफर देने के बारे में सोच रहा है। किंग ऑफ पेंटाकल्स की एनर्जी है, टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वर्गो है, यहाँ पर एरीज है। और देखो वो इंसान इस रिश्ते में बैलेंस लेकर आना चाहता है। टेम्परेंस की एनर्जी बॉटम में है। आपके पर्सन को समझ में आ चुका है कि उसने इस रिश्ते में कभी बैलेंस किया ही नहीं, उसके उसकी तरफ से हमेशा इस रिश्ते में कमी रह गई है और वो जो कमी रह गई है वो उसको बाहर के निकालना चाहते हैं। वो इस रिश्ते में बैलेंस लेकर आना चाहते हैं, आपको एक ऑफ़र देना चाहते हैं और बहुत ही खूबसूरत तरीके से डिसन मतलब शादी भी करना चाहते हैं आपके साथ, बच्चे पैदा करना चाहते हैं आपके साथ, सारी ज़िंदगी आपके साथ वो गुजारना चाहते हैं। ये कुछ बातें उस इंसान के दिल में अभी चल रही हैं और बस स्पिरिचुअली भी वो आपको फील कर रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि आप बहुत स्पिरिचुअल हो, आप बहुत अच्छे, मे बी आपका जो घर, घर का जो वातावरण है आपके बहुत स्पिरिचुअल है, उनको अच्छा लगता है। जब वो आपके बारे में सोचते हैं तो उनको लगता है यार यही परफेक्ट है मेरे लिए शादी के लिए। तो ये बात है, ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। PILE NUMBER 5 देखते हैं, जिन्होंने भी PILE NUMBER 5 चुना है, आपके पर्सन के दिल में अभी इस वक्त क्या चल रहा है, उनके दिल में क्या चल रहा है आपको लेकर। स्ट्रेंथ, सबसे पहले इस इंसान के अंदर हिम्मत नहीं है। वो इंसान आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, उसको ऐसा लगता है मैं इतना मोहब्बत करता हूँ उससे कि मैं उसके बिना रह नहीं सकता, और मेरे अंदर इतनी हिम्मत भी नहीं है कि मैं उसके लिए लड़ जाऊँ अपने घर वालों से, समाज से, या उसके सामने जाकर कुछ बोल दूँ, इतनी हिम्मत नहीं है मेरे अंदर। आपके पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं। दी लवर्स के कार्ड ने यहाँ पर शो कर दिया कि इस इंसान के दिल में आपके लिए भर भर के प्यार है, लेकिन उस इंसान की हिम्मत कमी है, ठीक है। लियो राशि हो सकते हैं, जेमिनाई हो सकते हैं। और देखते हैं क्या कुछ चल रहा है उनके दिल में अभी इस वक्त। ये इंसान आपको अपने दिल में जो कुछ भी है वो बताने के लिए तड़प रहा है। वो बहुत जल्द आपकी तरफ अपने दिल की बात लेकर आना चाहता है। उसको ऐसा लगता है कि अगर वो अभी आपकी तरफ नहीं आएगा तो फिर बहुत देर हो जाएगी। उसको आपकी तरफ आना बहुत ज़रूरी लग रहा है कि, लेकिन वो हिम्मत ही नहीं कर पा रहा है। लेकिन बहुत जल्द ये अपने दिल की कुछ बात आप तक पहुंचाना ज़रूर चाहता है। राशि है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी। इमोशंस गजब के हैं इसके दिल में, प्यार, saccha pyaar इसके दिल में आपके लिए है। अगर आपको लगता है कि इंसान आपसे प्यार नहीं करता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसके दिल में बहुत सारे इमोशंस आपके लिए जाग रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा। वो इंसान आपको खोना ही नहीं चाहता।
वो इंसान आपसे शादी करना चाहता है। बॉटम में है फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी। कुछ लोग यहाँ पर टी ऑफ जर्नी में भी हो सकते हैं। अगर आपने बहुत संघर्ष, बहुत दुख देखा है इस रिश्ते में, दिखाई दे रहा है यहाँ पर, तो आप टी ऑफ जर्नी में हो सकते हैं। फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी बता रही कि इस इंसान के दिल में अभी चल रहा है कि वो आप ही से शादी करेंगे, क्योंकि वो आपको हरगिज़ नहीं खोना चाहते हैं। बहुत जल्द वो शादी की बात लेकर आपकी तरफ आना चाहते हैं। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी, उस इंसान को ऐसा लगता है कि उसने आपको जो दर्द दिया, जो तकलीफ दी, वो गलत किया उसने, बहुत गलत किया और वो हरगिज़ आपको खोना नहीं चाहता। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी, लॉस फील कर रहा है आपका पर्सन, इमोशनली लॉस फील कर रहा है आपसे दूर जाके। उसको लगता है कि आप नहीं तो कुछ भी नहीं, आप नहीं तो ज़िंदगी में प्यार नहीं, खुशियाँ नहीं। और वो बहुत जल्द इसी वजह से आपकी ज़िंदगी में वापस आने वाला है, क्योंकि उसके दिल में आपके लिए बहुत प्यार है, वो आपके बिना नहीं रह सकता। और इसी वजह से उसने डिसाइड कर लिया कि वो शादी करेगा तो वो आपसे करेगा, ठीक है। डर है इसको, इसको ये भी डर कि आपके घर वाले कहीं आपकी शादी ना करा दे, इसको ये भी डर है कि आप दोनों की शादी होगी नहीं होगी। आपको खोने से इंसान बहुत डरता है और जो खोने का डर इस इंसान के मन में इतना ज़्यादा बैठ गया है कि वो बहुत जल्द, चाहे उसके अंदर हिम्मत हो या उसके अंदर हिम्मत ना हो, वो आपकी तरफ आएगा और अपने दिल की बात बस बोल देगा कि मैं तुम्हें पाना चाहता हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकता। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी, इंसान रो रहा है आपके लिए, इसके आंखों में आंसू है, इसके दिल में नाराज़गी है। ये इंसान दिल का बुरा नहीं है, लेकिन कुछ गलतियां इसने ज़रूर ज़रूर कर दी है पास्ट में कि इसकी वजह से भी इसकी जैसे हिम्मत हार रही है। और शादी के बाद सोच रहे हैं वो, बहुत सपने देखे हैं इस इंसान ने आप इससे शादी करने के लिए, और वो अपने सपनों को पूरा भी करना चाहता है। ये सब कुछ चल रहा है आपके पर्सन के दिल में अभी इस वक्त। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।